Hello everyone, welcome to Sai commerce academy. My name is Ramakant. I hope कि आप सब अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, यदि आप N T U G C NET का एग्ज़ाम देने के इच्छुक हैं तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकॉन को प्रेस कीजिए, जिससे कि हमारे आने वाले हर वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले और आपकी प्रिपरेशन और भी ज़ोरों शोरों से हो। और आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लीजिए, जहां हम आपको free PDF and notes provide कराते हैं। आप टेलीग्राम में सर्च करें Sai Commerce Academy, आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा। यही लोगो लगा है जो हमारे यूट्यूब चैनल का ऑफिशियल लोगो है। तो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे India's foreign trade policy, जो कि हमारे इंटरनेशनल बिजनेस में है, है ना, 2015-20 वाली। आज का ये टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है और इंटरेस्टेड भी है और पेपर के लिए रेलेवेंट भी है, तो प्लीज़ इसको लास्ट तक देखते रहिए। अपने इस टॉपिक पर बढ़ने से पहले हम आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहते हैं कि यदि आप paper one and paper two commerce and management के लाइव एमसीक्यू सॉल्व करना चाह रहे हैं, क्योंकि आपको भी पता है कि बिना एमसीक्यू सॉल्व किए JRF क्वालिफाई नहीं किया जा सकता। हमारे बहुत से फ्रेंड ऐसे भी हैं जिनके नेट तो दो दो तीन तीन बार क्लियर हैं, बस JRF क्वालिफाई नहीं हो पा रहा है। बट इसका रीज़न है अधिक से अधिक एमसीक्यू सॉल्व ना करना। इसलिए हमारी आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप यदि एमसीक्यू सॉल्व करना चाहते हैं वो भी लाइव, तो आप हमारे इस चैनल को अपने फ्रेंड्स में शेयर करिए और उनसे सब्सक्राइब कराइए, क्योंकि यूट्यूब पर लाइव क्लास लेने के लिए 1000 सब्सक्राइबर की नीड होती है, बट हमारे अभी अराउंड ऑफ 700 सब्सक्राइबर हैं। हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जल्द से जल्द अपनी इस यूट्यूब फैमिली को, ये हमारा चैनल होने के साथ साथ आपका भी चैनल है, जल्दी से जल्दी आप 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट कराइए, जिससे कि हम आपके लिए जल्द से जल्द लाइव एमसीक्यू लाकर डेली लाइव क्लास लगा सकें। हमारे N T U G C NET का जो जून का एग्ज़ाम है उसके फॉर्म 15-16 मार्च को आने वाले हैं, इसलिए हमारी आपसे रिक्वेस्ट है कि आप जल्दी से जल्दी 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट करवाइए, जिससे कि हम डेली लाइव एमसीक्यू सॉल्व कर सकें।
और आप जितने भी हमारे यूट्यूब मेंबर हैं, आप सभी का जून 2020 में JRF क्वालिफाई हो। ओके, आइए अपना टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज हम बात करेंगे Foreign trade policy पर, ठीक है। तो आइए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। The government of India ministry of commerce and industry announced new foreign trade policy on 1 April 2015 for the period 2015 to 20. Earlier the pol-, earlier this policy known as export import यानी एग्जिम पॉलिसी। भारत सरकार के वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने 2015 से 2020 की अवधि के लिए 1 अप्रैल 2015 को नई विदेश व्यापार नीति की घोषणा की। पहले इस नीति को निर्यात आयात एग्जिम नीति के रूप में जाना जाता था। After 5 years foreign trade policy needs amendments in general aims at developing export potential, improving export performance, encouraging foreign trade and creating favorable balance of payments positions. Okay, 5 साल के बाद विदेश व्यापार नीति को सामान्य रूप से संशोधनों की आवश्यकता होती है, है ना, जिसकी, जिसका उद्देश्य है निर्यात क्षमता विकसित करना, है ना, निर्यात प्रदर्शन में सुधार करना और विदेशी व्यापार को प्रोत्साहित करना और भुगतान की स्थिति यानी कि बैलेंस ऑफ पेमेंट, है ना, के अनुकूल संतुलन बनाना है। आगे देखते हैं द एक्सपोर्ट इंपोर्ट पॉलिसी यानी कि एग्जिम पॉलिसी और foreign trade policy is updated every year. आपको ध्यान रखना है every year on the thirty first of March and the modification, improvement and new schemes become effective from April month of each year. Okay, क्या कहा इन्होंने? निर्यात आयात नीति यानी कि एग्जिम नीति या विदेशी व्यापार नीति को हर साल 31 मार्च को इम्प्रूव किया जाता है और, और उसका संशोधन किया जाता है। सुधार और नई योजनाएं प्रत्येक वर्ष के अप्रैल महीने में प्रभावी हो जाती हैं। ओके, आगे क्या है? The foreign trade policy 2015-20 was unveiled by Mrs Nirmala Sitharaman, जो कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर हैं, minister of state for commerce and industry.
Independent charge government of India on April first 2015, यानी कि विदेशी व्यापार नीति 2015-20 का अनावरण, है ना, किसने किया? सुश्री निर्मला सीतारमण ने किया। हम हिंदी इस बारे बताते चल रहे हैं क्योंकि हमारे बहुत से फ्रेंड हिंदी में भी प्रिपरेशन कर रहे हैं। जो वाणिज्य और उद्योग राज्य मंत्री, जैसे कि हमने बताया फाइनेंस मिनिस्टर है ना, भारत सरकार 1 अप्रैल 2015 को की गई थी। आइए आगे देखते हैं, कुछ हाईलाइट्स हैं। Following are the highlights of the FTP, वो कौन-कौन से हैं आइए देखते हैं। फर्स्ट है हमारा FTP 2015-20 provides a framework for increasing export of goods and services as well as generation of employment and increasing value addition, value addition in the country in line with the Makes in India. इस लाइन को ध्यान रखना है आपको, मेक इन इंडिया प्रोग्राम। ये हाईलाइट्स जो है ना, इन्हीं में से क्वेश्चन पुटअप हुए हैं, हम आपको दिखाएंगे। एक क्वेश्चन पहले भी पुटअप हुआ है, वीडियो के लास्ट में मैं आपको दिखाऊंगा वो क्वेश्चन। ओके, क्या कहती है ये? एफटीपी 2015-20 में मेक इन इंडिया कार्यक्रम के अनुरूप देश में माल और सेवाओं के निर्यात में वृद्धि के साथ-साथ रोजगार सृजन और संवर्धन बढ़ाने के लिए एक रूपरेखा प्रदान करता है। आइए सेकंड देखते हैं। The policy aims to enable India to respond to the challenges of the external environment, keeping in step with a rapidly evolving international trading architecture and make trade a major contributor to the country's economic growth and development. यानी कि नीति का उद्देश्य भारत को बाहरी पर्यावरण की चुनौतियों का जवाब देने में सक्षम बनाना है, जो तेजी से विकसित हो रहे अंतर्राष्ट्रीय व्यापार वास्तुकला के साथ कदम रखते हुए देश की आर्थिक वृद्धि और विकास में व्यापार का एक बड़ा योगदान देता है। आई होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। आइए थर्ड देख लेते हैं। FTP 2015-20 introduce two new schemes. आपको इन दोनों स्कीम्स का नेम अच्छे से ध्यान रखना है क्योंकि ये भी यही तो पूछा गया था उसमें। नेमली MEIS, क्या फुल फॉर्म है? Merchandise exports from India scheme. Okay, ये किसके लिए है? एक्सपोर्ट के लिए, for export of specified goods. किसके लिए? गुड्स, है ना, to specified markets. And second है SCIS, यानी कि services exports from India scheme. ये किसके लिए? सर्विस के लिए, है ना। MEIS किसके लिए था? गुड्स के लिए। SEIS सर्विस के लिए। For increasing exports of notified services, okay, यानी FTP 2015-20 अधिसूचित सेवाओं के निर्यात में वृद्धि के लिए निर्दिष्ट बाजारों में विशिष्ट वस्तुओं के निर्यात के लिए कि क्या चीज़ करती है? MEIS, है ना, merchandise export from India scheme, और सेवाओं के लिए SEIS, है ना, services exports from India scheme. ठीक है, आई होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं, fourth, duty credit scripts issued from under MEIS and SEIS and the goods imported against these scripts are fully transferable, है ना, फुल्ली ट्रांसफरेबल, यानी कि MEIS और SEIS के तहत जारी किए गए ड्यूटी क्रेडिट स्क्रिप्ट्स और इन स्क्रिप्ट्स के खिलाफ आयात किए गए सामान पूरी तरह से ट्रांसफरेबल हैं, यानी कि हस्तांतरणीय हैं। आई होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं, जो कि है हमारा फिफ्थ। और grant of rewards under MEIS the countries have been categorized into three groups, whereas the rates of rewards under MEIS range from 2% to 5%, है ना, यानी कि MEIS के तहत पुरस्कार दिए देने के लिए, है ना, रिवार्ड्स देने के लिए देशों को तीन समूहों में वर्गीकृत किया गया है। Under SEIS the selected services would be rewarded at the rates of 3% and 5%, है ना। SEIS के तहत चयनित सेवाओं को 3% और 5% की दर से पुरस्कृत किया जाएगा। MEIS में 2% से 5% और SEIS में 3% से 5% की दर से पुरस्कृत किया जाएगा। आपको ध्यान रखना है। ओके, आई होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं, जो कि हमारा सिक्स्थ सिक्स्थ है, measures has been adopted to procurement of capital goods from indigenous manufacturers under the EPCG scheme by reducing specific export obligation to 75% to 75% of the normal export obligation, है ना, यानी ईपीसीजी योजना के तहत स्वदेशी निर्माताओं से पूंजीगत वस्तुओं की खरीद को विशिष्ट निर्यात दायित्व से घटाकर सामान्य निर्यात दायित्व की कितना 75% यानी 75% तक सीमित करने के उपायों को अपनाया गया है। ओके, आई होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं जो कि हमारा सेवेंथ क्या है, measures have been taken to give a boost है ना to exports of defence and high tech item, यानी रक्षा और उच्च तकनीक है ना, defence and high tech, high technology है ना, की वस्तुओं के निर्यात को बूस्ट देने के लिए यानी कि बूस्ट करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए उपाय किए गए हैं। ओके, नेक्स्ट क्या है, एट्थ क्या है हमारा, e commerce exports of handloom products, books, leather footwear, toys and customised fashion garments through किसके, कोरियर और foreign post office would also be able to get benefit of MEIS for values up to Indian rupees 25,000, यानी कोरियर या विदेशी डाकघर के माध्यम से हैंडलूम प्रोडक्ट यानी कि हथकरघा उत्पादों है ना, पुस्तकों, चमड़े के जूतों, खिलौनों और अनुकूलित फैशन के कपड़ों के ई कॉमर्स निर्यात भी MEIS का लाभ प्राप्त करने में सक्षम होंगे। कितने के लिए? इंडियन रुपीस 25,000 तक के मूल्यों के लिए। ओके, आई होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। आइए नाइन्थ देख लेते हैं। Manufacturers who are also status holder will now be able to self-certify their manufactured goods in phases as originating from India with a view to qualifying for preferential treatment under various forms of bilateral and regional trade agreements. है ना, निर्यात जो भी स्थिति धारक है वे अब भारत से द्विपक्षीय और यानी कि बायलैटरल है ना, द्विपक्षीय और क्षेत्रीय व्यापार समझौतों के विभिन्न रूपों के तहत तरजीही उपचार के लिए अर्हता प्राप्त करने के उद्देश्य से अपने निर्यात माल को चरणों में है ना, स्टेप्स में, फेजेस में स्वप्रमाणित कर सकेंगे। ओके, सेल्फ सर्टिफाई कर सकेंगे। This approved exporter system will help manufacturer Exporters considerably is getting fast access to international markets. यानी कि यह स्वीकृत निर्यातक प्रणाली निर्माता निर्यातकों को अंतर्राष्ट्रीय बाजारों तक तेजी से पहुंच बनाने में काफ़ी मदद करेगी, हेल्पफुल होगी। आई होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। आइए नेक्स्ट देखते हैं। टेन है हमारा, a number of steps have been taken for encouraging manufacturing and exports under 100% EOU, EHTP, STPI, BTP schemes. यानी कि विनिर्माण और निर्-, निर्यात को प्रोत्साहित करने के लिए 100% है ना, 100% EOU, EHTP, STPI और BTP के तहत कई कदम उठाए गए हैं। The steps include a fast track clearance facility for these units, permitting them to share infrastructure facilities, permitting inter-unit transfer of goods and services, permitting them to set up warehouses near the port of the export and to use duty-free equipment for training purposes, है ना। यानी कि कदमों में, फेजेस में, स्टेप्स में इन इकाइयों के लिए एक फास्ट ट्रैक क्लियरेंस सुविधा शामिल है जो इन्हें बुनियादी सुविधाओं को साझा करने की अनुमति देती है, है ना, वस्तुओं और सेवाओं के अंतर इकाई हस्तांतरण की अनुमति देती है, उन्हें निर्यात के बंदरगाह के पास गोदाम स्थापित करने की, करने और प्रशिक्षण यानी कि ट्रेनिंग है ना, प्रशिक्षण उद्देश्यों के लिए शुल्क मुक्त उपकरण यानी कि ड्यूटी फ्री इक्विपमेंट है ना का उपयोग करने की अनुमति देती है। आई होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। आइए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है हमारा 11, 108 MSME clusters have been identified for focused interventions to boost exports. निर्यात को बढ़ावा देने के लिए केंद्रित हस्तक्षेपों, हस्तक्षेपों के लिए 108 MSME समूहों की पहचान की गई है। अकॉर्डिंगली है ना, निर्यात बंधु स्कीम, कौन सी? निर्यात बंधु scheme has been galvanized and to achieve the objectives of स्किल इंडिया, है ना, यानी कि निर्यात बंधु योजना को कौशल भारत के उद्देश्यों को प्राप्त करने के लिए जस्ती और प्रत्यावर्तित किया जा किया गया है। आई होप कि आपको क्लियर हुआ होगा। आइए ट्वेल्व देख लेते हैं। Trade facilitation and enhancing the ease of doing business are the other major focus areas in the in this new FTP, यानी कि व्यापार सुगमता और व्यवसाय करने में आसानी को बढ़ाना इस नए एफटीपी में अन्य मुख्य यानी प्रमुख फोकस क्षेत्र हैं। One of the major objectives of new FTP is to move towards paperless working in twenty four into seven environment, यानी कि नए एफटीपी का एक मुख्य उद्देश्य ट्वेंटी फोर इंटू सेवन वातावरण में पेपरलेस वर्किंग की ओर बढ़ाना है। आई होप कि आपको ये क्लियर हुआ होगा। फ्रेंड्स, यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए। हमने आपको शुरू में बता ही दिया, आप टेलीग्राम में सर्च करें Sai Commerce Academy, आपको हमारा टेलीग्राम ग्रुप मिल जाएगा। इसकी पीडीएफ हम आपको वहीं पे शेयर कर देंगे। फ्रेंड्स, यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर करिए अपने फ्रेंड सर्कल में। आपका एक लाइक ही हमें मोटिवेट करता है और वीडियोस बनाने के लिए। और अच्छा अच्छा कमेंट कीजिए, है ना। हमारा अगला लेक्चर आने वाला है रीजनल इकोनॉमिक इंटीग्रेशंस पर, है ना, जिसमें हम, हम ट्रेड क्रिएशन और ट्रेड डाइवर्जन के इफेक्ट पर भी बात करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, जैसे कि हमने वीडियो के शुरू में हमने आपको बताया था कि हम आपको क्वेश्चन भी दिखाएंगे India's foreign trade policy पे, जो कि आया है हमारा जून 2019 में। क्या कहा है? भारत व्यापार नीति निर्यात आयात 2015, ये 20 है, 19 लिख गया है इनसे, के संबंध में निम्न में से कौन से सही हैं? कौन कौन से हैं? फर्स्ट है हमारा निर्यात को दुगुना करना, वस्तुओं और सेवाएं दोनों इंक्लूड हैं। ओके, फर्स्ट हमारा ये भी सही है, है ना। दूसरा है वैश्विक निर्यात में 3.5 हिस्सेदारी हासिल करना, आपने ध्यान से सुना होगा, तो ये भी है इस पॉलिसी में। दो नई योजनाएं हमने अभी बात करी थी, MEIS और SEIS, है ना, उन दोनों का नाम दिया गया है कि दो नई योजनाएं MEIS और SEIS की शुरुआत की गई, ये भी सरासर बिल्कुल करेक्ट है। सरलीकृत आयात निर्यात प्रपत्र की शुरुआत की गई है, यहाँ पर ऑलमोस्ट चारों सही हैं, तो हमारा आंसर हो जाएगा सभी सही हैं। देखिए इस तरह के क्वेश्चन पुट अप होते हैं। आप इस पॉलिसी को ध्यान से पढ़िए। और अब हमारा 2020 भी आ चुका है, जो कि हमारी न्यू ftp policy आने वाली है अप्रैल में, हम उस पर भी आपको एक वीडियो बना देंगे। Thanks for watching.